जैभीम नवबुद्धाय वाईसाब बुद्धिजम में आप सबका स्वागत थे तो दोस्टों आज हम देखने वाले हैं क्या आप जानते हैं भारत की भारत का जो इतिहास है यह इतिहास कौन सी भाषा में और कौन सी लिपी में लिका हुआ है मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ समझने का प्रयास करो भारत का इतिहास जो है वो इतिहास प्राकुरुदैन पाली भाषा में लेका हुआ है और उसकी जो लिपी है उसे धम्म लिपी कहा जाता है लोग इसे ब्राम्मी लिपी से भी जाना जाते हैं लेकिन अगर नहीं जानते हैं तो कोई बात नहीं हम आपको सिखाने का प्रयास जरूर करेंगे अगर बॉइस बुद्धिजम के माध्यम से लोगों को बुद्धिजम का इतिहास सामने लाने की कोशिश कर रहे हैं इसमें लोगों को हमारा इतिहास जिस लिपी में लिखा हुआ है उस लिपी का आना बहुत ही जरूरी है दोस्तों कि इस वोई सब बुद्धिजम के माध्यम से ही हम आपको प्राचीन धम लिपी शिखाने का प्रयास करेंगे अगर आप यह लिपी सिखने के लिए तयार है तो जल्दी से जल्द यह धंबलीपी जान सकते हैं तो दोस्तों लगबग महारास्ट्र में धंबलीपी सिखन रिसर्च इंस्टुडूट के माथ्यम से प्राचिन धंबलीपी और प्राचिन पाली और प्रकृत भाषा सिखाई जा रही है ताकि हमारे भारत का जो इतिहास है वो इतिहास लोगों को पता चले तो दोस्तों चलो हम भी सिखने का प्रयास करते हैं हम भी अपना इतिहास जानने का प्रयास करते हैं और आप भी हमारे साथ धंबलीपी सिख सकते हैं तो दोस्तों धंबलीपी के मात्यम से हम अपना इतिहास जानने का प्रयास करेंगी हर वो शिलालेख है वो शिल करेंगे हैं के लियुद्ध तो this video के मात्यम से वॉइस यूट्व चानल के मात्यमुसे एक भाइस करेंगे तो आप भी इस धम्ब लेपि के कंव है मैं सुझाने के प्रयास करें तो दोस्तों ये वीडियो हरएक बौधान आई के पास भेज दो उनको यह आउप सामने रख रहे हैं उन्हेंogly को सीख सकते हैं इस भाषा में लिखे हुए इस लिपी में लिखे हुए पत्थर में जो सिलालेक लिखे है वो आप भी पढ़ सकते हैं आप भी इस भाषा में वारतालाब कर सकते हैं तो दोस्तों चलो इस यूटुब चानल के माध्यम से हम इस भाषा को सेखने का प्रयास करेंगे तो दोस्त पहुंचाने का काम के लिए और कमेंट बॉक्स में आपके आभी प्राइदे दीजिए अगर आपको इसलिए पी सिखना है तो इस नमबर पे आप वाट्सअप मैसेज कर सकते हैं दोस्तों अगले वीडियो में नहीं जानकरी के साथ तब तक आप सबको जय भीम नमबुद्धाएं